हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सब देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने जो बैनर बनाया हुआ है इसमें लिखा है साफ साफ लॉकडाउन के बाद बड़ी भर्ती प्रक्रिया होने जा रही है। उत्तर प्रदेश सरकार में अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जो उत्तर प्रदेश का जो U P triple S C department है उसके द्वारा बहुत बड़ी भर्ती प्रक्रिया होने जा रही है। लॉकडाउन जो कि हम लोगों को काफ़ी ज़्यादा निराश कर रहा है, इसी के बीच एक आशा की खबर आई है और उम्मीद है कि लॉकडाउन के बाद काफ़ी बड़ी वैकेंसीज आपको देखने को मिल सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार आप लोगों का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल selection mentor में, और मैं Virad Dubey आप लोगों को बताने वाला हूं कि क्या इंपॉर्टेंट खबर है पाँच हज़ार दो सौ लेखपालों की भर्ती को लेकर के। तो सबसे पहली बात तो ये जो लेखपालों की भर्ती होने वाली है ये बिना इंटरव्यू वाली भर्ती होगी। तो देखते हैं कि किस प्रकार से अलग अलग न्यूज़पेपर में क्या क्या प्रकार की वैकेंसीज के बारे में डिटेल निकली हुई है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की ये आ, मैंने कटिंग यहाँ पर लगाई हुई है। इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि राजस्व परिषद में लेखपाल के पाँच हज़ार दो सौ पदों की भर्ती प्रक्रिया लॉकडाउन खत्म होने के बाद शुरू की जाएगी। यानी लॉकडाउन खत्म होने के तुरंत बाद ये भर्ती प्रक्रिया जो है तेजी से शुरू की जा सकती है। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे साफ साफ बड़ी बात है, लॉकडाउन खत्म होने के बाद आपको काफी अच्छा यहाँ पर कह सकते हैं कि एक तैयारी का अवसर जो मिल रहा है वो उसको उस, उसके उससे उभरने का एक कह सकते हैं कि लॉकडाउन से उभरने का एक आपको अच्छा सा मौका मिल रहा है। दूसरी बात यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये जो भर्ती प्रक्रिया है ये काफ़ी मतलब लगभग काफ़ी समय से काफ़ी महीने से लटकी हुई थी, लगभग एक साल से लटकी हुई है और तीन हजार तीस हजार आठ सौ सैंतीस पद हैं राजस्व परिषद में लेखपाल के, जिसमें से चौबीस हजार पद जो है वो भरे जा चुके हैं और जो शेष पद खाली हैं लगभग उन शेष पदों के लिए ये भर्ती प्रक्रिया होनी थी, लेकिन ये भर्ती प्रक्रिया नहीं हो पा रही थी साल भर से। लेकिन अब ये भर्ती प्रक्रिया जो है वो निकाह हो जाएगी, निश्चित रूप से होगी। और ये जो भर्ती है वो यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से होगी, यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से ये भर्ती प्रक्रिया कराई जाएगी। ये साफ साफ आपको यहाँ पर लिखा हुआ देखने को मिल रहा है। तो अब कोई संशय नहीं रह गया है, अब कोई ऐसी स्थिति नहीं रह गई है। काफी ज्यादा अगर देखा जाए तो ये जो इसके विज्ञापन है, अगर हम बात करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी का जो विज्ञापन है, ये विज्ञापन आपका लॉकडाउन के खत्म होने के बाद आप आ जाएगा और आवेदन के लिए जो भी मतलब प्रक्रिया है उसको जो है नोटिफाई किया जाएगा। बड़ी तेजी से इस पे ऊपर काम करने की योजना है उत्तर प्रदेश सरकार की। सेम यही खबर आपको अमर उजाला के माध्यम से भी देखने को मिलेगी और यहाँ पर भी आपको इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ये देखने को मिलेगी कि जो है मुख्यमंत्री ने पहले भी इसके कई बार निर्देश दिए थे, लेकिन जो अफसर हैं उनकी लापरवाही की वजह से भर्ती प्रक्रिया जो है वो तेजी नहीं दिखा पा रही थी। लेकिन इस बार साफ तौर पर मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये कह दिया गया कि इस भर्ती प्रक्रिया में तेजी दिखाना आवश्यक है। तो पाँच हज़ार दो सौ पद दोस्तों बहुत कम नहीं होते हैं, बहुत ज्यादा होते हैं।
अगर देखा जाए तो बहुत है ये पद। और सबसे बड़ी बात है कि पहली बार ये पद जो है वो बिना इंटरव्यू प्रक्रिया के होंगे, मतलब इसमें जो है आ, सीधा जो है केवल लिखित परीक्षा होगी और लिखित परीक्षा का आयोजन होने के साथ साथ इस भर्ती प्रक्रिया को किया जाएगा। तो इस, इस इसमें अगर देखा जाए तो कुछ कुछ पॉजिटिव चीज़ भी है, कुछ हो सकता है निगेटिव भी आपको लग रहा हो। तो पॉजिटिव क्या है? पॉजिटिव ये है कि आपका इसमें इंटरव्यू नहीं होना है, किसी प्रकार से इंटरव्यू नहीं होना नहीं होना है। लेकिन थोड़ा सा नेगेटिव ये हो सकता है कि जब इंटरव्यू नहीं होना है तो जाहिर सी बात है थोड़ा मेरिट पे टफनेस दिख सकती है। इसलिए आप जितनी अपनी मेहनत करेंगे, जितनी अपनी तैयारी आप करेंगे दोस्तों, वो आप मतलब लिखित परीक्षा ही आपको पास करनी है। आपको लिखित परीक्षा में वो एक सामान्य सा जो पेपर बनता है वो कितने का बनेगा, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हालांकि इसका नोटिफिकेशन जब आएगा नए तौर पर तभी एक्सप्लेन किया सकेगा। लेकिन अंदाजन अगर देखा जाए तो इसमें आपका जीएस का एक बड़ा रोल होता है, जनरल स्टडी का एक बड़ा रोल होता है, ठीक है। तो जनरल स्टडी का बड़ा रोल होता है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। जीएस के साथ साथ इसमें हिंदी का भी बड़ा रोल होगा, ठीक है। तो जीएस, हिंदी, रीजनिंग, मैथ्स, ये सब जो है काफी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाएंगे। लेकिन मुझे लगता है कि ये दोनों सब्जेक्ट सबसे बड़ी भूमिका निभाने वाले हैं। और दोस्तों इसकी क्लासेस लगातार selection mentor आपको प्रोवाइड करा रहा है और बहुत जल्द हम हिंदी की फुल फ्लैश में क्लासेस जो है वो आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। तो बेफिक्र होकर के आप हमारे साथ तैयारी कर सकते हैं। साथ ही साथ मैं बीईओ वैकेंसी के जितने भी लोग यहाँ पर इस न्यूज़ को सुन रहे हैं उनके लिए थोड़े सी ये कह सकते हैं कि दुखद खबर है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। हालांकि ये भी भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी, लेकिन लॉकडाउन के कारण जो इसके प्री की जो जो एग्ज़ाम होना था वो प्री का एग्ज़ाम वो टाल दिया गया है। वो प्री का एग्ज़ाम अब नहीं हो रहा है, बाद में होगा। तो जाहिर सी बात है कि मेंस के जो एग्जाम्स होने वाले थे उसमें भी एग्जाम जो है वो टलने की बात करी जा रही है। तो यहाँ पर लॉकडाउन के कारण उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने खंड शिक्षा अधिकारी यानी ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर की जो भर्ती प्रक्रिया है उसको टाल दिया है और इसकी मुख्य परीक्षा की भी पूरे पूरे टलने के आसार हैं। मुख्य परीक्षा जो है वो तेरह सितंबर को होनी थी। कब होनी थी? तेरह सितंबर को। लेकिन अब आगे कौन सी डेट होगी ये अभी आयोग के द्वारा क्लियर नहीं किया गया है। तो एक तरीके से आप इस लॉकडाउन में अपने आप को पढ़ने के लिए मजबूत अवसर बनाने की तैयारी करना शुरू कर दीजिए। मैं अब आपको यहाँ पर यह भी बता देना चाहता हूँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह भी कह देना चाहता हूँ कि किस तरीके से आप इसकी तैयारी करेंगे, क्या चीज़ें हैं जैसे कि आप ये तैयारी जो है काफ़ी अच्छे से कर सकते हैं। खासकर अगर हम लेखपाल की बात करते हैं तो लेखपाल को लेकर के किस तरीके से आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ये हमारे व्हाट्सएप नंबर है, इनसे आपको जुड़ना है। आप इस नंबर पर और इस नंबर पर अपने आप को मैसेज ड्रॉप करके कुछ भी I want to join this WhatsApp group ऐसा कुछ भी लिख करके या हाई लिख करके आप लिखेंगे तो मैं आप लोगों को इस व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन कर लूंगा। इसके अलावा आप हमें Virad V I R A D D U B E Y नाम से सर्च करेंगे तो मैं आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाऊंगा, या फिर आप टेलीग्राम में हमें S E L E C T I O N selection mentor M E N T O R इस नाम से सर्च करेंगे तो भी आपको टेलीग्राम पे हम मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से भी जो है हम हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं तैयारी कैसे होगी। तो तैयारी करने का सबसे सीधा सा फंडा है, इसमें जनरल स्टडी का बहुत बड़ा रोल है, जिसकी क्लासेस नियमित रूप से शाम को सात बजे और साढ़े आठ बजे, शाम को ही साढ़े आठ बजे और शाम को ही सात बजे नियमित नियमित रूप से चल रही हैं। बहुत ही जल्द हम सुबह की क्लास भी लेकर के इसके लिए आने वाले हैं और बहुत ही जल्द हम हिंदी की क्लासेस जो है आपको वो भी प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये जीएस और हिंदी सबसे बड़ा रोल रखेंगे यूपी ट्रिपल एससी के किसी भी एग्जाम में। अगर देखा जाए तो राजस्व लेखपाल की वैकेंसी है और न सिर्फ लेखपाल, आगे जो है वो आरओ की वैकेंसी भी पेंडिंग पड़ी हुई है। आपको इस प्रति इस प्रक्रिया पे भी थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। यूपीटीईटी की वैकेंसी हो, बीईओ की वैकेंसी हो, शिक्षा संबंधित वैकेंसी हो, उन सब में देखा जाए तो जीएस की बहुत इंपॉर्टेंस है, इसकी लगातार क्लासेस आपको प्रोवाइड करी जा रही हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वहां पर selection mentor नाम के यूट्यूब चैनल पर आप आइए, डेली बेसिस पे जुड़िए, उसको जो है सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए, जिसकी वजह से आपको नोटिफिकेशन जो है वो लगातार मिलते रहें। करंट अफेयर्स हम लोग लगातार प्रोवाइड करा रहे हैं यहाँ पर, तो ये सारी चीजें आपको वहां पर मिलेंगी। और जैसे ही अभी कुछ दिन बीत जाएंगे तो बहुत जल्द ही जो है इसका एक प्रॉपर बैच हम इसका तैयार करेंगे और प्रॉपर बैच तैयार करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के साथ मैं आप लोगों को इस राजस्व लेखपाल की जो भर्ती की प्रक्रिया है इसका पूरा एक बैच प्रोवाइड कराऊंगा। आप ये लेखपाल की भर्ती का बैच भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी बड़ी ही महत्वपूर्ण खबर। आप तैयार हो जाइए, लॉकडाउन का पूरा फायदा उठाने के लिए तैयार हो जाइए। ये लॉकडाउन निगेटिवनेस नहीं पॉजिटिवनेस लेकर के आया है। कहीं ना कहीं आपको इससे बड़ा बेहतरीन अवसर जो है अपनी तैयारी का नहीं मिल सकता है। तो दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए हमारे साथ, जो कॉन्टैक्ट नंबर हमने यहाँ पर बताए हैं इन कॉन्टैक्ट नंबर के साथ जुड़ जाइए और साथ ही साथ हमारे फेसबुक फेसबुक के साथ साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं। तो उम्मीद करेंगे कि आप सब लोग हमको मिलेंगे हमारे प्लेटफॉर्म पे, जिससे कि मैं आपको ढेर सारी तैयारी करा सकूं और आपका selection जो है वो राजस्व लेखपाल में करने के लिए बहुत अच्छे अच्छे जो स्टडी मटेरियल्स हैं वो प्रोवाइड करा सकूं। Thank you and have a good day ahead.